Alright, check it out guys, स्वागत है आपका Stone Techx में। दोस्तों आज हम कंपेयर करेंगे इन्फिनिक्स और मोटोरोला की तरफ से रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हुए दो किलर स्पेक्स वाले मिड रेंज 5G smartphones को, जिनका नाम है Infinix gt 20 pro और Motorola edge 50 pro, और जानेंगे कि इन दोनों मोबाइलों के फीचर्स के अकॉर्डिंग कौन सा मोबाइल बेटर होगा। सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों मोबाइलों के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें Infinix gt 20 pro में आपको 6.78 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। वहीं Motorola edge 50 pro में आपको 6.7 इंचेस की पी ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। इन्फिनिक्स में स्क्रीन डेंसिटी 388 ppi होगी, वहीं मोटोरोला में आपको 446 ppi screen density देखने को मिलेगी। अगर बात करें स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो इन्फिनिक्स में आपको स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगी, वहीं मोटोरोला में आपको गोरिल्ला ग्लास की स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। अगर बात करें वेट की तो इन्फिनिक्स का वेट आपको 194 ग्राम देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला का वेट आपको 186 ग्राम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मोटोरोला आपको काफी लाइट वेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें रिफ्रेश रेट की तो दोनों मोबाइल में आपको 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो इन्फिनिक्स में आपको फ्रंट ग्लास और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला में आपको फ्रंट ग्लास, बैक लेदर और फ्रेम आपको एल्यूमिनियम देखने को मिलेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों मोबाइल में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा। चिपसेट की बात करें तो इन्फिनिक्स में आपको MediaTek Dimensity 8200 ultimate processor देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला में आपको स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के ग्राफिक्स की तो इन्फिनिक्स में माली जी 610 M C six G P आपको देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला में आपको एडिनो 720 जी पी देखने को मिलेगा। अगर बात करें कार्ड स्लॉट की तो दोनों मोबाइल में आपको कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें इंटरनल मेमोरी की तो इन्फिनिक्स बस आपको 256 जीबी में ही देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला आपको 128 जीबी, 256 जीबी और 512 जीबी के वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा। अगर बात करें रैम की तो दोनों मोबाइल आपको 8 और 12 जीबी के वेरिएंट्स में देखने को मिलेंगे। अगर बात करें स्टोरेज टाइप की तो इन्फिनिक्स में आपको UFS 3.1 storage type देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला में आपको UFS 2.2 storage type देखने को मिलेगा। और अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कैमरा सेगमेंट की तो इन्फिनिक्स में 108, 2 और 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप होगा, वहीं मोटोरोला में आपको 50, 10 और 13 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मेन कैमरा आपको इन्फिनिक्स का काफी बेटर देखने को मिलेगा। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो इन्फिनिक्स में आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला में आपको 50 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे सेल्फी कैमरा आपको मोटोरोला का काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो दोनों मोबाइल में आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेंगे और दोनों मोबाइल में आपको 3.5 mm जैक का फीचर देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो दोनों मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर बात करें यूएसबी पोर्ट की तो इन्फिनिक्स में आपको 2.0 टाइप सी यूएसबी पोर्ट देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला में आपको 3.1 टाइप सी यूएसबी पोर्ट देखने को मिलेगा। अगर बात करें इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी की तो इन्फिनिक्स में आपको इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी दोनों के ही फीचर देखने को मिलेंगे, वहीं मोटोरोला में आपको इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको एनएफसी का फीचर देखने को मिल जाएगा।
अगर बात करें दोनों मोबाइलों के बैटरी सेगमेंट की तो इन्फिनिक्स में आपको पाँच हज़ार एम एच की एल बैटरी देखने को मिलेगी, वहीं मोटोरोला में आपको चार हज़ार पाँच सौ एम एच की एल बैटरी देखने को मिलेगी। चार्जिंग की बात करें तो इन्फिनिक्स में आपको 45 वॉट के फास्ट चार्जिंग का फीचर देखने को मिलेगा, वहीं मोटोरोला में आपको 125 वॉट के फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कलर्स की तो इन्फिनिक्स में आपको ब्लू, ऑरेंज और सिल्वर कलर्स देखने को मिलेंगे, वहीं मोटोरोला में आपको ब्लैक, लेवेंडर और क्रीम कलर्स देखने को मिलेंगे। इंडिया में Infinix gt 20 pro का प्राइस 26,999 होगा, वहीं Motorola edge 50 pro का प्राइस 31,999 होगा। तो दोस्तों ये था इन दोनों मोबाइलों का कंप्लीट कंपैरिजन। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों दोनों मोबाइल में काफी तगड़े फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन प्लेटफॉर्म, कैमरा और बैटरी सेगमेंट में आपको Infinix gt 20 pro काफी अच्छा देखने को मिलेगा। तो इस कंपैरिजन का क्लियर विनर होगा Infinix gt 20 pro। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।